Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और बस यहाँ पे नहा धोकर रेडी होकर पूजा वगैरह करने के बाद आ गए हैं किचन में ब्रेकफास्ट की तैयारी करने। रोज़ का काम होता है ये सोचना क्या बनाना है ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, है ना। खैर कोई बात नहीं। और जैसा कि अभी सावन का महीना चल रहा है तो थोड़ा सा हम मतलब हर एक चीज़ तो खा नहीं सकते हैं। और मंडे के जैसे फास्ट हो तो संडे के दिन एक दिन पहले हम लोग जैसे लहसुन प्याज वगैरह नहीं खाते हैं, तो ये चीज़ें भी सोचना पड़ता है कि ऐसा क्या बनाए जिसमें प्याज वगैरह का यूज ना हो। तो यहाँ पे आज हम बनाएंगे ना sabudana khichdi. ये तो खैर नॉर्मली सभी के घरों में वीक में तो एक बार ज़रूर बन जाता है ब्रेकफास्ट में, क्योंकि ये है बिना प्याज व्याज का भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। तो यहाँ पे हम आलू बॉईल कर लिए हैं और ये आलू चना हम एक साथ बॉईल किए हैं। इसका आगे हम बनाएंगे सब्जी लंच में। और इससे एक आलू निकाल लिए हैं और साबूदाना को हम रात में ही भीगने के लिए रख दिए थे, क्योंकि मुझे लगा था कि मैं सुबह ब्रेकफास्ट में बनाऊंगी sabudana khichdi, तो इसलिए हम रात में ही भीगने दे दिए। अगर आप रात में नहीं भीगने दे रहे हैं तो बनाने से पहले दो घंटा पहले भी आप भीगने दे देंगे तो भी चलेगा, लेकिन हम रात में भीगने दे दिए थे। बहुत अच्छे से साबूदाना एकदम भीग गया है, फूल गया है ये। उसके बाद कर लेते हैं यहाँ पे आगे की तैयारी। तो सबसे पहले कर लेते हैं यहाँ पे पीनट को थोड़ा सा रोस्ट। यहाँ पे मूंगफली को सिंपल ऐसे ही कढ़ाई गरम करके डाल देना है और अच्छे से रोस्ट कर लेना है पाँच मिनट तक कम फ्लेम करके। इसमें कुछ भी तेल घी वगैरह ऐड नहीं करेंगे। तो इधर अच्छे से ये रोस्ट हो रहा है, तब तक इधर जो चीज़ें और भी डलेगी उसे कर लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पत्ता लिए हैं, तीन चार हरी मिर्ची लिए हैं, इसको अच्छे से बारीक कट कर लेंगे। sabudana khichdi की ना यही सबसे बड़ी बात है कि इसमें कुछ चीज़ें लगता नहीं है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। थोड़ा सा छोटा छोटा टिप्स है, अगर अच्छे से बनाए ना तो आपका साबूदाना बहुत ही अच्छा खिला खिला एकदम परफेक्ट बनेगा यहाँ पे। लेकिन ये ध्यान रखना है कि साबूदाना जैसा भीगने दे रहे हैं ना तो पानी ज़्यादा यूज नहीं करना है, पानी को आपको अंदाज से ही डालना है। इतना डालना है कि साबूदाना जो है अच्छे से उसे सोख ले, ये नहीं कि बाद में आपको उस पानी को फेंकना पड़े, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा डालने टाइम जब भीगने दे रहे हैं तो उस टाइम थोड़ा सा ध्यान देना होगा। उसके बाद यहाँ पे हम धनिया पत्ता, हरी मिर्ची और एक जो बॉयल आलू था वो काट लिए हैं सारी चीज़ों को। और मूंगफली भी यहाँ पे अच्छे से ये रोस्ट हो गया है, तो इसे निकाल लेते हैं फटाक से किसी कपड़े पे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो ऐसे तो इसका छिलका हटा नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे एक हम साफ़ टॉवल को बिछा लिए हैं और इस पर इसे मूंगफली को डाल के थोड़ा सा टॉवल के ढक के अच्छे से जो भी है इसका छिलका बहुत आसानी से निकल जाएगा इस तरीके से दबा दबा के, क्योंकि छिलका से क्या होता है ना वो काला काला सा दिखता है तो अच्छा नहीं लगता है। और अभी टाइम कम है, अगर आपके पास टाइम है तो पहले से आप ऐसे कि ये सारी चीज़ें करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे छिलका बहुत आसानी से हट गया है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। उसके बाद मैं ये छोटी वाली सुप्ती में लेकर जो भी छिलका है उसे फटक से फटक कर निकाल ले रहे हैं इस तरीके से। और पता है ऐसी वाली मूंगफली मुझे ऐसे भी खाने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हम नॉर्मली ज़्यादा मूंगफली अब खाते नहीं, क्योंकि ना मूंगफली से बहुत ही ज़्यादा एसिडिटी मुझे बनता है। मुझे ऐसा बनता है, पता नहीं और लोगों को बनता है या नहीं।
बट अगर मैं ऐसे खा लेती हूँ तो मुझे थोड़ा सा एसिडिटी का प्रॉब्लम हो जाता है। उसके बाद इसे थोड़ा सा मिक्सी में दरदरा सा एक बना लेंगे इस तरीके से। एक बार चलाना है, ज़्यादा नहीं पाउडर बनाना है हमें, एक बार मिक्सी को घुमाना है तो ये बहुत ही अच्छा दरदरा सा एक पाउडर फॉर्म में बन जाएगा। और सेम वही कढ़ाई में, कढ़ाई गर्म ही था, उसमें डाल दिए तेल तेल डाल के जीरा और थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स, उसके बाद यहाँ पे डालें हरी मिर्ची और उसके बाद ये जो आलू है ये डाल के अच्छे से दो तीन मिनट तक भून लेंगे इस तरीके से कि थोड़ा सा आलू में क्रंचनेस आ जाए। उसके बाद जो पीनट है वो भी डाल देंगे इसी तेल में, इसे भी डाल के दो मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। उसके बाद यहाँ पे डालेंगे कुछ मसाले, बहुत ही सिंपल मसाला है यहाँ पे, जैसे हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ा सा डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पे जीरा पाउडर। तो ये सारी चीज़ें को डाल के एक दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे जो आलू मूंगफली है उसमें मसाला अच्छे से भून जाए दो मिनट तक। उसके बाद यहाँ पे डाल देंगे ये साबूदाना जो कि हम रात में ही भिंगा के रखे थे। और यहाँ पे ना साबूदाना एकदम खिला खिला, इसमें थोड़ा भी एक्स्ट्रा पानी नहीं था, इतना पानी हम डाले थे ना कि जो एकदम मतलब साबूदाना अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। उसका साबूदाना डाल के एक दो मिनट तक चलाएंगे। फिर यहाँ पे डाल दिए है नमक और बस नमक डाल के अच्छे से चला लेंगे इस तरीके से। थोड़ी देर के लिए इसे दो तीन मिनट तक ढक देंगे ताकि जो भी है ना मसाला वगैरह साबूदाने में अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाए थोड़ा सा स्टीम में। उसके बाद फिर से इसे हटा के चला लेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे जो मेन चीज़ डालने की बारी आ रही है, तो यहाँ पे हम एक नींबू लिए हैं और एक नींबू को नहीं डालेंगे, यहाँ पे आधा नींबू अच्छे से निचोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं, पानी जिसमें मूंगफली मतलब ग्राइंड किए थे उसी में तीन चार चम्मच पानी डालें और वही धोकर पानी इसमें डाल दिए, उसके लास्ट में डाल दिए यहाँ पे हरा धनिया। तो यहाँ पे बहुत अच्छा सा एकदम खिला खिला सा sabudana khichdi बन के हो गया तैयार, है ना, झटपट बन के तैयार होने वाला ये recipe. ऐसे sabudana khichdi कौन सी बड़ी जादू है, तो सभी को बनाने आता है और सभी के घरों में नॉर्मली बनता ही होगा ऐसा। तो खैर एनीवे जो भी है, यहाँ पे मेरा जो है सुबह का ब्रेकफास्ट बन के हो गया है रेडी। तो चलते हैं यहाँ पे मैं और हस्बैंड के लिए प्लेट में फटाफट निकाल देती हूँ और पहले आराम से थोड़ी देर बैठ के खा लेंगे, फिर करेंगे लंच की तैयारी। तो ये recipe आप लोगों को कैसी लग रही है आप लोग ज़रूर बताइएगा, है ना। अगर कुछ मेरे से मिस्टेक हो रही है, कुछ कमी है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा ठंडा हो जाएगा ना तो बहुत अच्छे से ये खिला खिला सा है। पहले मैं जब स्टार्टिंग में sabudana khichdi बनाती थी ना तो बहुत ही ज़्यादा चिकट सा बनता था, लेकिन अब धीरे धीरे मुझे बहुत अच्छे से बनाने आ गया। आज तो फिर भी थोड़ा सा गीला हो गया, इससे भी अगर थोड़ा सा मुझे खिला खिला चाह-, चाहिए तो मैं इसमें जो पानी ऐड की थी ना वो पानी को स्किप कर देना है, तो एकदम खिला खिला सा साबूदाना के खिचड़ी बन के तैयार हो जाता है। लेकिन नहीं, मुझे पानी थोड़ा डालना था। पानी डालने से क्या होता ना, थोड़ा सा अच्छा लगता है वो चिपचिपा सा, मुझे इस टाइप की खिचड़ी मुझे पसंद है। अगर जिसे इस टाइप का नहीं पसंद है तो पानी मत डालिए, पानी को स्किप कीजिए, आपका साबूदाना एकदम परफेक्ट खिला खिला सा बनेगा। ये मतलब जिसे जो लोग नए भी हैं ना वो भी बहुत आसानी से बना लेंगे एकदम परफेक्ट sabudana khichdi. तो यहाँ पे खाने पीने के बाद फटाफट फिर से आ गई हूँ मैं किचन में लंच की तैयारी करने, क्योंकि ब्रेकफास्ट और लंच में ज़्यादा टाइम नहीं होता है, लंच बनाने में भी टाइम लगता है, लेकिन इसकी वीडियो आप लोग के साथ शेयर नहीं करेंगे। यहाँ पे सिंपल लंच है, राइस है और जो मैं आलू चना बॉईल किए थे उसी का मैं अच्छी सी एक ग्रेवी वाली, पतली ग्रेवी वाली सब्जी बनाए हैं ताकि राइस में अच्छे से हम इसके साथ आज खा लें। आज दाल स्किप किए हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।